हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं Kanda के मेले का आपको पूरा झलकियाँ दिखाऊंगी, कैसे किया जाता है। गांव में जिनके घर से ये निशान जाता है, छत्र जाता है, वो अपने आसपास के गांव वालों को लंच खिलाते हैं और खाना। और देखो, गांव में अभी भी नीचे बैठ के, पंगत में बैठ के खाना खिलाया जाता है और इस इस तरह से खाने का स्वाद ही अलग होता है। ये देखिए, यहाँ से ये जर्नी स्टार्ट होती है देलचौरी से और यहाँ से ये खड़ी चढ़ाई है। हर, हर निशान के साथ इसका एक अपना ढोल धमाल होता है, जिसकी थाप पे सब नाचते हुए गाते हुए जाते हैं और बहुत खड़ी कठिन कठाई चढ़ाई होती है ये, मगर सब नाचते गाते पहुँच ही जाते हैं ऊपर। ये देखिए, सब अपना एंजॉय करते हुए उस ढोल धमाल। ये देखिए, पीछे से ये पहाड़ी ढोल है, इस पे नाचते गाते सब अपनी चढ़ाई चढ़नी शुरू करते हैं और यहाँ से ही खड़ी चढ़ाई शुरू हो जाती है। और ये ये दिल चोरी है यहाँ। ये देखिए, अब यहाँ से लेडीज़ लेडीज़ भी काफ़ी जा रही हैं ऊपर। और देखिए कितनी खड़ी चढ़ाई है और सब माता का जयकारा लगाते हुए ऊपर जाते हैं और श्रद्धा भक्ति के साथ पहुँच ही जाते हैं ऊपर। एक दो बारी मैं भी इस मेले में गई हुई हूँ। बहुत ही कठिन चढ़ाई है। हम जैसे दिल्ली एनसीआर के रहने वाले लोगों के लिए तो ये चढ़ाई तो बस थका देने वाली होती है, मगर गांव के लोग तो फटाफट फटाफट चढ़ जाते हैं। इनको आदत होती है ना ऐसी खड़ी चढ़ाई में चढ़ने की, बट हमारे बस की नहीं थी, मगर मैं <laughs> चढ़ी गई थी। आ, मगर ये बड़ी कठिन चढ़ाई है। और ये देखिए, कुछ लोग तो दर्शन करके वापस भी आ रहे हैं और इधर से ये सारी चढ़ाई शुरू हो रखी है। सब लोग अपना धीरे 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 इस चढ़ाई को पूरा कर रहे हैं। और देखिए कितना श्रद्धा भक्ति से लोग माता का जयकारा लगा रहे हैं और इस चढ़ाई को पूरा कर रहे हैं। और इस चढ़ाई, ये यहाँ देखिए, ये आधे चढ़ाई पूरी कर चुके हैं, आधी चढ़ाई कर चुके हैं। और यहाँ पे थोड़े लोग थक चुके हैं नाचते गाते, तो निशान को बिल्कुल गिरने नहीं देना है। इसको एक थामे रहता है एक आदमी और उस झंडे को संभाल के रखना होता है। अगर ये ज़मीन में नहीं गिरना चाहिए। और साथ में लोग एंजॉय कर रहे हैं ढोल धमाल में, अपने अपनी धुन बजाने के लिए डिमांड हो रही है उनकी, और वो नाचते गाते अभी भी थके नहीं हैं। और यहाँ से अब चढ़ाई फिर से शुरू होगी थोड़ा सा थकान मिटाने के बाद। और यहाँ ये देखिए, ये बहुत सुंदर इसको सजावट की जाती है। इस पे झंडा और ऊपर एक छतर लगाया जाता है इस निशान के ऊपर, और जो कि माता को चढ़ाया जाता है। ये देखिए, इस मंदिर में हम पहुंच चुके हैं। ये चढ़ाई बड़ी ही कठिन चढ़ाई होती है और यहाँ पे लाइन से सबके झंडे लगे होते हैं। जो जो अपना निशान लेके आया वो अपना यहाँ जो माता का मंदिर है उसकी रेलिंग में बांध देते हैं। और यहाँ आसपास के कई गांव के लोग अपना ये छतर लेके आते हैं और बहुत दूर दूर से भी लोग इस मेले को देखने आते हैं। ये देखिए, और माता का आशीर्वाद लेके जाते हैं।
ये देखिए, ये झंडे सारे लगा रखे हैं लोगों ने और अभी भी आ रहे हैं, पीछे से और निशान काफ़ी आ रहे हैं। ये पूरी रेलिंग भर चुकी होती है। इतना कई बार तो ऐसा होता है कि एक के, एक ही झंडे के साथ दो दो, तीन तीन झंडे बंधे होते हैं। अभी ये भरना शुरू हुआ है, ये देखिए, फिर भी काफ़ी सारे झंडे आ चुके हैं और इस तरह से ये धूमधाम से ये वाला Kanda का मेला मनाया जाता है और लोग अपनी श्रद्धा भक्ति से यहाँ आते हैं और ढेर सारा आशीर्वाद लेके जाते हैं और हर साल इस मेले का इनका इंतज़ार हमेशा रहता है लोगों को कि इस मेले में आएंगे और माता का ढेर सारा आशीर्वाद लेंगे।